अल्लो गुद एवनिंग सबको गुद एवनिंग और मेरे चैनल पे बहुत बहुत शागत है ऐसे मैंने कभी नहीं बोला हैं न फर्स टाइम बोल रही हूं और अभी मैं कर रही हूं क्या कर रही हूं? अभी मैं देख रही हूं रोडीज एक्स्ट्रीम और यह मेरा तावीज निखल जाता है हाँ, रोडीज एक्स्रीम देख रही हूँ मुझे बहुत जादा पसंद है रोडीज देखना और अभी मैं चाई पी रही है वेट तो अभी मैं चाई पी रही हूँ यह मिली शाम की चाई है और अभी बजेश साथ अभी रोडीज एक्स्रीम देख रही हूँ तो साथ तो बजेंगे और अभी मैं यह मैं दो डबे इसमें है मारी और इसके साथ मैं काती हूँ बॉन बास सारी बॉन नहीं बर्बन काती हूँ वैसे तो मैं औरी को पसंद करती हूँ यह मेरे हजबन पसंद करती है इसलिए मैं भी खा रही हूँ मुझे अभी बहुत सारा काम है मेरे हजबन आज रात को राइस खाएंगे तो हम लोग बंगॉली जो है राइस के साथ बहुत सारा सबजी सबजी बनाते है तो मतलब बहुत सारा मतलब देखते हैं अभी बहुत कुछ काम एं मुझे अदलक रसून छिलना उसका पेस बनाना है और इतने सारे मटर है उनको छिलने है कि बहुत इनों से ये रह गया है मेरे फ्रिज में रह गया है बहुत सब्सक्राब हो जा रहे हैं तो इसलिए मैं छिलके रखती हूं सोचा था मैं इसको फ्रीजर में मतलब फ्रीज करके रख दू बहुत दिनों के लिए बट टाइम नहीं है मेरे पास इतना सब कुछ करने के लिए तो इसे पहले मैंने एक वीडियो डाला है जो ग्रॉसरी शॉपिंग के उपर उसमें कुछ कॉपीराइट क्लेम आ गया था फिर उसका जो म्यूजिक है उसके वज़े से तो पता नहीं I don't know मैंने तो कॉपीराइट फ्री ही डाला था तो मैंने उसे डिलीट करना चाहा पर वह डिलीट नहीं हो रहा था दिन मुझे मेरा दिमाग नहीं चल रहा था मैंने फिर से उसे डिलीट किया फिर अब लोडिंग में लगाया और जब मैंने अब लोडिंग पर लगाया कुछ और म्यूजिक डालके तो वह वाला म्यूजि जब बोटल को भरना बहुत इरिटेटिंग होता यार मैंने चावल चड़ा दिया है ताकि जल्दी जल्दी हो जाए क्योंगे मैं रात को चावल नहीं काऊंगे मुझे रोटी खारना है एनिवेस मैं इसको खाले मेरी चाई ठंडी हो जाएगी चलो खाले होते हैं उसको बाद मुझे लगा कि कि नहीं लखने प्रत्रय वित ऊभकर है करना अपश espaço पर मैं और कि मोटल बहुन काऊंग पहले थावल स्कूंदी बनाना कॉइन कि कbuild on UK, मैंने खाले फ्ली। Ayamem什麼, सजो केर मेरी रोफरी बादिसकों भिष्टार्स सभूा है कर आज कर भी जान देंक आए औ करते हूं हम लोग तो उसको उसका पानी है उसको ड्रेन करना पड़ता है तो वही कर दियती हूं फिर आखे फेसे में लसुन चिलूगी तो चलो आज बहुत दिनों के बाद मैं आपको मेरा किचन दिखाऊंगी मेरा किचन ऐसा कुछ खास नहीं कि बहुत मॉड्यूल किचन या ऐसा कुछ नहीं है सिंपल सा नॉर्मल इंडिन किचन है जो ओपन है ठीक है और यहां पर सब कुछ मुझे ऐसे ही रखना पड़ता है यह मेरा रेंड का रूम है हाउस है तो इसलिए ऐसे रखना पड़ता है तो चलो दिखाती हूं कैसा है यह किचन बहुत बढ़ा है अंदर आते ही यह पर मैंने फ्रेच रखा है और यहां पर बर्तन होने के बाद बर्तन रखते हैं और यहां पर कुछ बर्तन टाम के रखा है जो रेगुलर मैं यूज नहीं करते हूं यहां पर मेरा बोर्ड है, चॉपिंग बोर्ड है, यहां पर बैक्स रखती हूँ, ठीक है, दर्वाजे के पीछे रखती हूँ कुछ, तो अभी यहां पर रखा है, और यह है मेरा किचन टॉप, यहां पर मैंने गैस रखा है, मेरा मिक्सर डाइडर और आरो, यहां पर मैंने मसाले रखा है, और हमांड देशता बोलत भूर्ड है, उसको रखा है, और तो मेरा मिक्सर एंदि में यहां पर रखा है, मैं सारे कुछ निकाल के रखती हूं जब मैं सारत कजब निकाल के रखती ह للगों यहां पर बड़े मॉग पिर यहां से कप्स रखे में पीछे कुछ इक चाप और उबी और काटोरी रखे हैं पीछ स्टील और में ते च्टोरी जो होते हैं काटोरी वो सब रखे हैं यहां पे टिफिन बॉक्स है यहां तो आठागून के रखती हूं तो इसमें रखती हूं Noel यहां यहां पर मैंने रखा है थोड़े से मेडियम साइज के कटोरी जो रेड कलर के हैं यह माइक्रोवन में भी यूज़ किया जाता है यहां पर मैंने नीचे क्योंकि यहां पर ज्यादा जगा नहीं है तो इसलिए मैंने एक के नीचे एक रखा है तो आप लोग भी शाइद आसे रखते होंगे तो यहां पर स्टील के कुछ बरतन है नीचे यहां पर मैंने कुछ प्लास्टिक के बरतन रखें के काटोरी यह माइक्रोवन क्रूव बरतन है दो यह मेरे शादी के पहला बरतन सो बता सकते हो आप ठीक है यहां पर रखा है पीछे मैंने एक बड़ा स्टील क यहां पर कोई चोटे प्लेट्स हैं स्टील के और ऐसे प्लास्टिक के भी है मतलब फाइबर के जो होते हैं और यहां पर मैंने मैं रखती हूं कुछ इतने चोटे चोटे कंटेनर में पूरा नहीं भड़ता है तो पैकेट को मैं इसमें रख देती हूं रबर बेंड लगा के और यहां पर मैंने तीन चारी रखा है बॉक्स इसमें चाय चीनी और दूध है बाकी सब कंटेनर जो है मैं अलग जवाब रखते हूं मेरे डानी हॉर में एक बड़ा सा कैबिनेट है उसमें रखते हूं शोहां पर मैंने तेन रखा है मस्टम और सफोलर गोल रखा है मैंने उसमें और हूपर सब कुछ जो है यह सारी यह मैं रेगणर वाइस यूज नहीं कर्दो थोड़े से बड़े बातन हैं तो उपर रख दिया नहीं देख सकते हो यह बड़े-बड़े बातन जो है वहां प रखाना जार्व है तो देख्षों कर ये ओपन किजिन है यहां पर मेरा सिंक है सिंक है थोड़ा का गंदा है क्योंकि ऐसा ही था में गंदा नहीं कुछ कान किया था तो इसमेट बाइस से यहां मेरा रक्तिक और लगाने के तो चूरी वगिरा और यह मैंने चाय बनाई थी तो इसलिए है और इसका डिस्टेंस बहुत कम है तो इसलिए मैंने याद पे इस टीकर लगा था जो टाइस में लगाया जाता है उसको मैंने उपर लगाया है ताकि यहां पे कुछ रगंदा ना हो और पड़ी ना निकले इसलिए यही पूंदा पर रेंगाया मतलब कीशाड़न और इसलिए चुह यहींचे बरस पास यहां मितलब बीसिंग के नीचे ही रहता है ड़स्टमीं की यह रता था मिली करता है यह माई प्राविन का कुछ एक राक है उसके उपर मैं रखती हूं मेरे लिए आपके कुछ अगा नहींता है तो यह बहुत लोग फिलिछ रॉप के ऊपर बहुत कुछ रखते हैं मैं इसको रखती हूं और यह टिफिल बॉक्स है जो मेरे हजबन ले जाते है तो इसको यहां यहां पर रखता है और यह यह बर्नॉल यह मुझे कभी-कभी लगता है तो मैं फिलिछ के साइड वाले जो पोकेट्स होते हैं यहां पर रखते हूं शायद मैंने कुछ दिन पहले यूज किया था तो उपर रख दिया मैंने तो यह था मेरा छोटा सा किचन टोर तो चलिए यह बताएगा मैंने चीतना हो सुके मैंने किया है क्यूंकि ज़धा बहुत कम है थिक है बहुत कम है देख सकते हो कंटेनर यहां तो नहीं यह ज़िए यह पर बर्तन है थीक है कंटेनर जो है वह अलग से एक जगा पर है मेरा नहीं बहुत है तो मैं किचन को थोड़ा सा सजाने वाली हूँ तो उस आइंप आपको दिखाऊंगी कैसे सजाया मैंने और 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 कुछ छूट नहीं गया है क्योंकि मैंने किचन से माइप्रोवन वहां पे रहता था मैंने उसको दिकाल दिया आपको यह तो पसंद आए और कमेंटें के बताइए और इसको किस तरह से मैं सजा सकती हूँ मुझे इतना ही आइडिया आया क्योंकि देख सकते हूँ किचन में कोई भी विंडो नहीं है सिर्फ इसको छोड़के और यह भी बहुत चोटा विंडो है इसमें से कुछ भी नहीं होता है सो वेंटिलेशन का जो सिस्टेम है इस घर में बहुत और है तो बताइएगा कैसा लगा देखिए मेरा यह खुद का घर नहीं है यह मेरा रेंट का घर है जैसा मिला मिला तो तो पाई अभी मैं एक वीडियो बना रहे थी वो इंट्रो वीडियो है इंट्रोड़क्शन वीडियो है तो यह लिप्स्टिक का कलर बहुत प्यारा लग रहा है मुझे इसे थोड़ा सा डार्क चाहिए था बट मेरे पास नहीं था वैसे तो यह लिप्स्टिक मैट नहीं है मैंने इसको मैट किया है मेरे चेहरे पर बहुत सारे पता नहीं यह सारे क्या हो रहे हैं मैंने ऐसा कुछ खाया भी नहीं है मैंने होमेपरती दिखाया था बट उससे भी ठीक नहीं हुआ आज तो बंद रहेगा कल दिखाने जाओंगी तेल लगाया है इसलिए थोड़ा से चिप को लग रहा है मुझे बहुत साथा नहीं आ रही थे बट मुझे यह इंट्रो बनाना थे इसलिए मैं हुटके थोड़ा से लिप्स्टिक लगा की बिंती लगा के चलिया है काजल तो मैं और लाइम पहनती हूं सो वह कोई प्राउलम नहीं था बट लिप्स्टिक मैंने कब्रे भी नहीं जैंजिके थे जो पहना था उसके साथ ही मैंने किया तो मैंने दो पैर के बाद अभी मैं केमयर के बैटिया हूं क्योंकि यह व्लॉक दो दिनका है तो अगें यह ए सेकंड डे है और सेकंड डे शाम होगी है अभी बज़े है, साथ, पचीस, तो अभी हो रहा है, कुछ रोडी जेक्षिन नहीं, यह हो रहा है, ट्रोल पुलीस हो रहा है, I think, या, ट्रोल पुलीस हो रहा है, यह भी काफी अंटेटैनिंग है, बट, at the end of the day, क्या होता है, उसको प्यार के समझा के छोड़ दिना जाता है, यह इस व्लोग को लंबा नहीं करूंगी, रात को या, आज रात को, आज रात को एक special खाना पनेगा, वो है धो का डालना, यह बेंगॉली एक डिश है, बात फेमस दिश है, वो बनता है छोले के डाल से, छोले के डाल को अभी ओवरनाइट रखना पड़ता है, या तो आप कम से कम पाँच शे गंटे रखतों तो हो जाएगा, फिर उसको पीजने के बाद जो पेज रणेगा, उसको थोड़ा सा फ्राइ करके, उसको एक ठाली में सेट करने देना पड़ता है, फिर सेट करके, उसमें से छोटे-छोटे क्यूब्स काटे, फिर एक ग्रेवी के साथ यह एक वेज डिश है, बट मैं वेज अद्रग के साथ नहीं बनाऊँगी, मैं अद्रग के साथ नहीं बनाऊँगी, और या, में पाँ स्तमाटर नहीं है, तो या, इस व्लाब को यहां मैं स्टॉप करते हूं, और डिनर वाला जो पार्ट है, वो मैं नेक्स वीडियो पर दखाऊंगी, नेक्स व्लाब में डालूंगी, डिनर रोटीन का, तो या, बाई, होप सो आपको यह वीडियो पसंद आए, और अगर पसंद आए तो, ओ हाँ, आज मैं क्यों और लग रही हूं, मुझे आभी पता चला, मैंने यह बला बिंदी पाना है, और तेल लगा है न बालों में तो इसलिए चिपचिवा जैसा लग रहा है, और छोटा लग रहा है बाल क्योंकि मैंने हाई ब्रेडिंग किया है, तो, या, बाई, गुद नाइट, बाई